आज की या वीडियो उन सभी student के लिए most important होने वाली है जिनकी परिच्छा हिंदी की mcq बेस पे यानि की objective जिसको बहुविकल पे बोलते हैं उस base पे होने वाली है तो उन सभी छात्रों और छात्राओं के लिए most important होने वाली जो बिये के फस्टियर के फस्ट समस्टर के छात् हो या फिर किसी अन्य इन्वर्सिटी के छात्रों ठीक है उनके लिए भी महादपूर है बहुत फारे छात्र ऐसे हैं जिनकी माइनर की परिच्छा हिंदी की है तो वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको काफी ज़्यादा help मिलेगी आपके एक्जाम में तो बिना दे ठीक है कि रमेनी नामक रसना में कबीर ने कि छंद का प्रियोग किया है पहले तो आप जान लिए कबीर दाफ जी की एक प्रमुख रसना है जिसका नाम है रमेनी ठीक है तो रमेनी जो रसना है कबीर दाफ जी की उसमें कौन से छंद का प्रियोग किया गया है इन आपसरों में से वो आपको बताना है तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि रमेनी रामक जो रशना है कबीर दाफ जी कि उसमें दोहा और चौपाई च्छंद का प्रियोक किया गया है ओके चलिए निश्कोषिन को बढ़ते हैं निश्कोषिन कहरा कि कबीर किस बादसा के समकालिन थ तो कबीर दाफ जी जो थे नससमें सिकन्दर लोध이 मतलब कि पहले क्या थे इतिहास के मतलब कि समराथ हुआ करते हैं Friday कि वहां पर राज करते थे अप ए और प्रजा को अपने अंडर क करके सब काम करवाते थे ठिक है तो सिक अदर लोध कि यह ठीक है समकालिन थे इन अपसरों में से इस बात को ध्यान रखेंगे कौन कबीर दाव जी ठीक है बी नमबर सही उत्तर होगा अगला प्रशन है कि कबीर ने आत्मा और परमात्मा के बीच कैसा संबंद माना है आत्मा और परमात्मा आत्मा आपके अंदर बसती परमात्मा के बीच कैसा संबंद माना है जैसे कि आत्मा और परमात्मा के बीच होता वहीं सही पत्ति-पत्नी के बीच जो संबंद होता वही होता, आत्मा और परमाता में की बीच थीक है तो इस परकार आपको एत्तर लिखना है, ठीक है पती और पत्नी, ठीक है चलिए, सहिफ्तर श्का कौनसा होगा, A नमबर अगला कि कबीर का रहत स्वष्वाद प्रभावित है किस चीज से कबीर डाव जी का जो बता दो इसमें बहुत फारे question मैंने include की हैं लगभग लगभग जातर प्रस्ण ठीक है आपको कुछ question तो छोड़के लगभग प्रस्ण इसी वीडियो से आपको देखने को मिलेंगे लेकिन गारंटी नहीं लेंगे क्योंकि objective में कोई गारंटी नहीं लेंगे हैं क्योंकि objective में लेंगे लेंगे question फसेगा लेकिन objective वाले में कुछ कहा नहीं जा फकता ठीक है कुछ question होते हैं उनकी guarantee हो सकती लेकिन सभी की नहीं हो सकती आते हैं main question पे लेकिन पढ़ते रहेंगे ध्यान से समझते रहेंगे वीडियो को इंट तक तो काफी सफलता मिलेगे कबीर दाफ जी इन में से किसका बिरोध किया है मतलब कि इन में से बहुत सारे option देगे इन में से किस चीज का कबीर दाफ जी ने बिरोध किया है तो उन्होंने कहा है जात पात को भी हम नहीं मानते हैं और ब्रहम मंडरों को नहीं मानते हैं ओ लोग और मुर्त पूजा ठीक है इन सभी का व तो साखिन की रशना है उसकी रशना की गई इस बात को ध्हान रखेंगे कबीर की भक्ती में यान की साथ किसका समय बेश है कभीर दाफ जी ऐन हो तो भक्ती काल के कभीतो है नहीं इनकी रसनाय से भ्क्तिहाल शुक्तिता है ह। लेकिन उनके भक्ति जो है उसमें ग्यान के साथ और क्या मिलता है इन आपशनों में प्रिष्भ योगा भात ही पूर्प्रिश्ं नंबर से उत्तर होगा ज़सितOS बहुत ही पॉप्लर है कई बार आ चुका परिछह में भी की कभीर दाफजी की भांसा क्या है। कभीर दाफजी की जो भांसा है वो याद रहेंगे सदुकरी ठीक अपने फुना होगा 밥्णकुडी पंचमेल की खिचडी ये इनकी रशना है तो इनकी ग्हांता है जातर इसको आप लोग फद्धुर्खडे पर आधारी थे इनकी राशना है, और कभीर दाल जी जो है, इनकी पतनी का नाम था आपको बतार आप लोग जानते भी होंगे कबीर दाल जी की जो पतनी का नाम था ठीक है, गुंके नाम है? क्वेर दार्जी के पूत्र भी था और पूत्री था ठीक है तो पूत्र का नाम था कमाली तो कमाल और कमाली निंगर पूत्र एनके पूत्री थैं याद रखेंगे है अग्ला प्शन है कि संस्थ कभीर दाफजी ने निम्रिषित में से किस बात का उन्होंने बिरोधि किआ है इन आप्शन में से तो हमारे कभीर धार जी ने मूर्ति पूजा का बिरोधि किया है ठीक है और इन आपसन बहुत सारे आपसन दिये जाएंगे लेकिन इसमें आपको सही उत्तर सेलेट करना एक नमबर ठीक है अगला परशन है कि छारा है तेज सब की इन्हें से सब छार इस काब पंक्ति के रचेता कौन है कौन कभी है इन आपसनों में से तो चली इसका भी उत्तर जानते हैं बहुत ही महात्पूर प्रस ने कई बारा चुका है तो सही उत्तर इसका हो जाएगा मलिक महम्मद जैसी जी इसके इस पंक्ति के रचनाकार है बहुत हैलफूल कोश्चन है अगला कोश्चन है कि ना हुए पूत ना ध्यान पिता ना माता या पंक्त इन में से किफ कभी की है ठीक है तो यह जो पंक्ति कही गई वो हमारे प्रमुक कभी मलिक महम्मद जैसी जी द्वारा कही गई है बी नंबर से उत्तर होगा कौन पान जहीं पौन न मिला इस पंक्ति के रचेता कौन है तो यह जो पंक्ति है याद रखेंगे यह पंक्ति हमारे मलिक महम्मद जैसी ज राजा रतनिफेन जी थे ठीक है वो ठीक है चिताउर गड़ के राजा थे कहां के नमबर से उत्तर होगा अगला की पद्मावत की रशना कि छंद में हुई पद्मावत हमारे प्रमुक कभी मलिक मुहमद जाइफी जी का ग्रंथ है रशना है तो इनकी जो रशना है उसमें कि छंद की ज्यादा उपलब्धी या फिर कौम से छंद का प्रियोग किया गया है तो याद रखेंगे बहुति महात्पूर्ट प्रशने उसमें दोहा और चौपाई का यूच कि आगया पदमावत जो की एक रशना है ग्रंथ है मलिक मुहमद जाइफी जी का याद रखेंगे अगला प्रशने की पहली रानी का क्या नाम था तो रत्न फेन की जो सबसे पहली मतलब की रानी थी वो थी नागमती सी नंबर से उत्तर होगा कई बारा चुका याद रखेंग अगला प्रशन भीया करे रहा कि पदमावत के नायक का क्या नाम ठा तो पदमावत की जो नायक थे उनका नाम आपको बताना बहुत ही पॉपलर कोश्चिन क्या वारा चुका तो से उत्तर हो जाएगा फ्यक है अगला प्रस olmas नहीं कि जो पदमावति मत्फवरी पदमावत जो रशना है ग्रंत है हमारे जाहिफिजींगा यह किस स्रेडी का काबेये एस बात को ध्यारे नखेंगे किस टाइप का है महाकर भ göra किस कर liberal पात है और जैसे कि आ आप लोग बोलते नहीं कि कोई मूबी में ले लिजी तो उस मूबी में बोलते नहीं कि कौन हीरो है ठीक है उसी तरह ठीक है और नागमती इन में से किस क्रत का पात्र है मतलब कि नागमती जो रोल है वो किस मूबी का है या फिर किस नाटक का है किस रशना का है यह आपको बत जो हुई थी पैदा ठीक है याद रखेंगे काफी helpful question है ठीक है वह सिंहल दुइप में पैदा हुई थी इसका सहुत्तर हो जाएगा अगला के पदमावत की कथा इनमें से किस प्रकार की है तो पदमावत जो रशना है इसमें जो कथा बताई गई है याद रखेंगे वो एक कलपना मिष्रित एतिहासिक है ठीक है याद रखेंगे कलपना मिष्रित एतिहासिक है डी नमबर से उत्तर होगा अगला के पदमावती प्राप्ट करने के लिए रत्मक्तिन को प्राप्ट करने के लिए अगला प्रशन के लिए टूस और प्रॉट किस ना महा chyba बही है और बहुत 2020 कोश्चन है और कई बार आचुका तो पद्मवध की जो भाफ सी नंबर स 행복 होगा, अगला बिमें से, स suffers कभी है, ओके, सहिवतार सी होगा, अगला पत्तन है कि, सрузफी साधना के चार अवस्थाओं में क्या नहीं है, तो उसमें नजाकत नहीं देखनें को मिलती है, चाहिए और बाकी सब चीजे हैं, ठीक है, अगला की राम चंद्रिका में कुल कितने, ठीक है, अएउठि recommender बेखार bouई, ठीक है, राम चंद्रिका में जो एक प्रमुक्त रशना है, ठीक है, तो इसमें जो प्रकासों के संख्या याद रखेंगे, सर्गों में इसे बिभाजित किया गया है तो इस प्रकार लिखेंग उत्तर ठीक है बहुत ही महात्पूर्ट प्रस्ट का सही उत्तर हो जाएगा है तो केसो दाव जी का जन्म कहां हुआ था किस सब्सक्र वहा हनुर्ट पंद्रा सो पच्पनिस्थ्बी को अगला कोषच्चन है कि केशो को आपको अगला कोश्चन को मिलता है उनकी रशना में ज्यादा तर आपको क्या देखनेगों को मिलता है इसलिए उन्हें कठिन काब का परेत कहा जाता है के शुदाफ जी को सी नंबर सही हुत्र होगा के शुदाफ जी के अचारत से सम्धित कृतियां हैं इन में से कौन सी तो सही प्रिया तथा रशिक प्रिया यह ठीक है केशव दाफजी की अचारत से समझ्दी दसना हैं कवी प्रिया तथा रशिक प्रिया याद रखेंगे केशव को कभी हिरदय नहीं मिला था उनमें वह सी हिरदयता और भाउता ना थी जो एक अब में होनी चाहिए य Centers मतलब कि केशवदाफ के अंदर जो एक कभी वाली क्वाल्टी होनी चाहिए वह भाव यह फिर वह फिर नहीं था ठीक है यह किसने कहा है तो यह कहा गया है राम चंद्रिका के अजायब घर किसे कहा जाता है तो चंदो का जो अजायब घर कहा जाता वो राम चंद्रिका जो कि बहुत पॉपलर रशना इसी को कहा जाता है राम चंद्रिका के अनच्छेदों को नाम दिया गया है तो जो राम चंद्रिका में अनुच्छेद हैं ठीक है उनको अनुच्छेद ही ना कहकर उनको प्रकाफ क स्टमोधित किया गया है जो कि मैंने आपको बताया था टिक के बंटालिस टिक है प्रकास ऐ शर्व में से विवहाजित किया गया है कि केशो जी को चंदों पर आसिम अधिकार है किुह कतं का है तही इसका है तो कथन कहा गया है one고 बिजय पाल सिंग के द्वारा कहा गया कि के सो जादाफ जी को चंदों पर अधिकार है ठीक है असीम अधिकार है अगला प्रशने कि इन जो मात्र एग ग्रंथ खर्ट रचकर सो प्रसिद्ध हुगा मतलब एक ही दस्ना रचकर वो पोरे मार्केट में पोरे हेंधिसाहिद के छितर में उसको मिल टीक है तो याद रखेंगे उनका नाम है ठीक है बिहारी जी ठीक है बहुत ही महत्पुरण प्रशने सी नमर से उत्तर बिहारी इन में, वेको ब्राहमण. है कि एक रशना है जिसका नाम है सथसाय है सथसाय है में कौन सा क्षंद का यूच किया गया है इसमें दोहा चंद का यूच किया गया है बिहारी जी की जो पुर्वों को रशना है जिसका नाम सत्साई है उसमें चंद जो प्रियुक्त किया गया वो दोहा है अगला की इनमें से बल्लभाचारी के सिस्ट नहीं है बाकी कुम्भन दास, कृष्ण दास, परमा नंद दास, ये सब भी बल्लभाचारी जी के सिस्वें इस बात को ध्यान ना कहेंगे इन में से बिठल नात के सिस्वे कौन नहीं है, बाकी सब है तो बिठ्थल नाथ जी के जो सिस्व हैं वो कर्फनदाफ नहीं है बाकी गोबिंद स्वामी जी नंददाफ जी ततुर भाज जी ये सब बिठ्थल नाथ जी के शिस्व यानि की एक तरीकिस जिसको आप लोग छातर बोलते हैं ठीक है अगला प्रश्ण है कि माधुर्य भाव की उपाफना की प्रमकुता किस चीज में देखने को मिली है ठीक है तो बहुत ही माधुर्य प्रश्ण माधुर्य भाव जी देखने को मिला वो भहिया देखने को मिला है प्रश्ण भक्ति साक्षा में सही उत्तर इसका बानम्मर हो जा क्या है सूर्दाफ जी का दो जारषनिक शुद्धान्त है फ्सुधै तु थीक है सुधैत वाद ठीक है सहीतर्शी होग अगला क्रशन है कि भाईया डरश्ट कूट पदों की रशन अनुमें से किस्टने की है तो द्रश्ट कूट चुलेना हुए सो लिये मतलब की पंक्त फिर से पढ़ेंगे हम कि पुष्ट मारग को जाहाज जात है सो जाको का चुलेना हुए सो लियो या बात किसने कही थी तो ये बात जो है वो जिनके द्वारा कही गई थी उनका नाम है बिठल नाथ जी बहुत ही महत्पूर प्रशन सा भी तो सकता है घ्यान दाएंगे थी ठीक है ओधो महें ब्रज भिसरत नाही मतलब की हम से जो नहीं चोडा नहीं जा रहा है लुक तो Bowl है किशकہ है तो सिम्पल सा बात है बह uncon Conse सेक्षन में बताए हाप उत्तर आपको बताना है ठीक है अगला पुम्व हिंदी में वातसल,रस,का की सब्सक्राइबुय रास है का जाता है वह क उस पढ़ें है हमारे बसी को सूर स्थान जाता होई सुर्दाफजी का जन्माव का है ठीक है कि patience किसके अनुसार वारता साहत के अनुसार स्थान बाल लिए किसको भेजा था तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे उनको भिझा था अकुरूर को हो भैजा था सी नमबर से उत्तर हो जाएगा ठीक है अग्या कि नियुए पाल लीला का परतिबादन किया थो बल्लोभाचारजी ने सुध हैत वात का परतिबादन किया थी नंबर से उत्तर हो जाएगा कुस्त को संकृत के किस परंपरा में देखा जाता है वहुत महात्पूर्ण प्रश्ण यह है तो यह देखा जाता है जय देव जी की ठीक है कि परंपरा में देखा जाता है क्रश्ण काव परंपरा में पुष्ट मार्ग का जहाज किसे कहा जाता है या फिर कहा जाता है किसको तो क्रश्ण काव परंपरा में पुष्ट मार्ग का जो जहा जुन कहा जाता है चुन दाव जी को किसको कहा जाता है चुनों प्रेछ सागर कर जो सुर्दावуж जी प्रभासा में किस वहीштा सुन सागर का प्रियोक्त किया गया यान्यई दो कि Сंख्या कितनी है तो सूर सागर जो रशना है सूर दाव जी की इसमें जो असकंदो के संख्या वह टोयल भी यानी की बारा है तुभी नमबर से उत्तर होगा अगला है कि तुलसी दाफ जी का दार्सनिक मत है इनाफसनों में से तो तुलसी दाफ जी का जो दार्सनिक मत है इनाफसनों में से वो है अगला है कि तुलसी दाफ जी की भक्त किस भाव की थी तो तुलसी दाफ जी की जो भाव थी वो दार्सनिक मत है इनाफसनों में से तुल तो ध्यान लखेंगे दो हैं अगला कि तुलसिदास का कौन सा ग्रत दासनिक कहलाता ये भी महत्पूर है सही उत्तर हो जाएगा ठीक है बिने पत्रिका अगला एक रामचेट मानफ की रशना किस भावसा में की गई तो आप सभी कौन नहीं जानता इसके बारे में तो अवधि में की गई ए नमबर से उत्तर हो जाएगा लोक नायक इनमें से किस कभी को कहा जाता है तो लोक नायक की जो उपाद ही वो तुलसी दाफ जी को दी गई है दी नमबर से उत्तर हो जाएगा राम चेट मानफ का रशना या फिर जो राम चेट मानफ रशना है इसको कितने समय लगा था पूर्ड करने में या फिर राम चेट मानव रशना कितने समय में पूर्ड हुई थी तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कितने दिन में हुई थी बताईए दो वर्स सात माह में इस बात को ध्यान रखेंगे सही उत्तर हो जाएगा ए नमबर ठीक है अगला है कि तुलसी दास द्वारा रचित राम चेट मानस में कितने सोपान अथवा कांड है ठीक है तो सोपान कभी-कभी बोला जाता है पिर कभी-कभी कांड बोला जाता है तो इस बात को ध्यान रखेंगे सही उत्तर हो जाएगा साथ नमबर आप सभी जानते भी है तुलसी दास को काली काल का वाल मीकी है ये किस ने कहा था तो तुलसी दास जी को काली काल का वाल मीकी जो कहा है उनका नाम है मताई ये कमेंट सेक्शन में नाभा दास जी दी नमबर से उत्तर तुलसी दाफ जी ने अपनी भक्त का आदर्स की से सुभिकार किया है ठीक है तुन्हों ने चा तक को ए नमबर से उत्तर होगा अगला की तुलसी दाफ जी ने स्रंगार के छेत्र में किसके साथ प्रवेश किया था तो उन्होंने प्रवेश किया था मतब कि मारेदा के साथ मतलब कि अच्छे से मारेदा पूर्वग तुलसिदास के राम कौन है तुलसिदाफ जी के जो राम है वो मारेदा पुरसोत्तम राम है तुलसिदाफ जी के राम किस कोट के नायक है तो तुलसी दावस जी जो है वो किस कोट के नायक है आपको बताना काफी helpful question है तो सही उत्तरिश्का हो जाएगा option number ठीक है धिरो दात धिरो दात यानि कि ए नमबर सही उत्तर होगा अगला कि किस कबने कावे रशना का प्रियोजन स्वांता सुखाय ठीक है माना है तो स्वांत इनकी रशना है राम चंद्र का किस की रशना है केशोधार जी की ए ठीक है अगला कि कविता वली में कितने कांड है तो तुलसी दाव जी की प्रमुक रशना कविता वली में total 7 कांड है सी नमबर सही उत्तर होगा ओके प्रस्टन है कि इनमें से किस कभी ने ब्रज भासा और और भासा में समान अधिकार मतलब कि इनमें से किस कभी का ब्रज और गरिशना में समान अधिकार है ठीक है तो उनका नाम है याद रखें का फिर्पल को श्चने तुलसी दार जी का ठीक है अगला तुल सिय दास को बुद्ध देव के बाद सबसे बड़ा लोग नायक किसने तुलसी दाफ जी की मृत्ति कब हुई थी तुलसी दाफ जी की जो रशना है ठीक है वह स्वानता सुखाय उद्देश के लिए की ती इस बात को ध्यार रखेंगे काफी कोश्चन है कई बार दाफ जी की जो मृति हुई थी आपने जाना के सुल्थ अक्रणीयोग के इससी से सहुत्त बोज्थमे करने वह स्वानता लेकर घृता है तो यहीड रखेंगा इसम्म…. भी नंबर से उत्तर होगा अगला पस्टन है कि माया दीपक नर्पतंग ठीक है भ्रहमी भ्रहमी इवे पढ़न्त और इस पंक्त में अलंकार कौन सा है तो सही उत्तर इसका हो जाएगा बताएगे कमेंट स्क्षिन में आपको मालूम है तिसमें जो मतलब की रूपक अलंकार क् कि कि अलागा है किसी का ओल दिया गया है कबीर को उलत बांसी लिकने की प्रेड़ा कहां से मिली थी तो कबीर द ‎क है बांसी को अप्रेशन प्रेडात से मिली थी गतल्स तो उनकी जो गद्दी है इन आपसरों में से जिनको मिली थी उनका क्या नाम है धर्मदाफ जी ठीक है अगला कोश्चन है कि कासिय में प्रगट भे रामानंद चेताए यह पंग्त के लेखक कौन है ठीक है तो यह पंग्त के जो लेखक है वह कभीर दाफ जी कि मृत कहां तो कबीर दाफ जी की जो रशनायों का संकलन धर्म दाफ यह बहुत impress के घृत करत की नाम मताईए भीय है कि आप लोग बिहारी सत्सयी नमें तो बिहारी जो सत्सई है वो मुक्तक काब है दी नंबर से उत्तर होगा आगला प्रशन है कि भाईया बिहारी ने साहित में इनमें से कौन प्रवत्य नहीं पाई जाती है मतलब कि बिहारी के साहित में इनमें से कौन उसे जो प्रवत्य वो नहीं पाई जाती है इनकी रशनाओं में वो चीज नहीं पाई जाती है वो है रहसवाद की प्रवत्य ये इनकी रशनाओं में नहीं पाई जाती है बिहारी जी की ठीक है बिहारी रतनाकर के लेखक कौन है तो बिहारी रतनाकर के लेखक बिहारी जी है बिहारी सत्साई का प्रमुख रस क्या है तो बिहारी सत्साई में जिफ रस का प्रियोग किया गया है या फिर जिफ रस की प्रमुखता है वो है संगार रस ठीक है बिहारी सत्साई जो रशना है जो कि हमारे प्रमुख का बिहारी जी की है इसमें कौन सी भांसा का यूज साफ्त्र का प्रियोग किया गया इस बात को ध्यान रखेंगी बिहारी सत्साई पर इमने से किस ग्रंथ का परभाव है ठीक है तो इस ग्रंथ का नाम है याद रखेंगे ठीक है पहला है गुबर्धन चारे क्रत ये भी है ठीक है आर्या सप्त सती और बी नंबर भी सही है क्यो कि किस काब विधारा के कभी थे बिहारी लाल जी रीत काल के किस काब विधारा के कभी थे तो रीत सिद्ध काब विधारा के कभी थे रीत सिद्ध काब विधारा के सी नमर से उत्तर हो जाएगा बिहारी से बिहारी सत्साई पर टीका नहीं लिखी है किस ने मतलब कि ये कुश् बिहारी ने सागर भरी कई बार कोश्च चना चुका यह कथन किसका है तो आप सभी जानते हैं ठीक है यह कथन आप चंद्शुक्रा की द्वारा आगया था कि बिहारी जी ने घागर में सागर भर्णे का काम किया ठीक है अगला को सब्सक्राइब बिहारी के दिछागुरू वित्शा गुरू नरिहर दास याद रखें ग्युष्चन है अगला कुश्चन है कि रीत काल के किस कभी को फच्छात रसमूर्ती कहा जाता है तो उनका नाम है घनानंद जी ठीक है अगला कि घनानंद किस बादसा के दर्बार में रहते थे ठीक है तो इन आपसनों में से जो हमारे घनानंद जी मुहम्मद साहर अंगीले के दर्बार में अगला question कि घना नंद बात सहा के डर्बार में किस पद पर कारिरत थे ठीक है तो घना नंद जी बाद सहा मुहम्मघ सार अंगिले की हां मीर मुनसी का कारिकिया करते थे ठीक है अगला अगला जोs जाते थी यादरकें के इवारा श्मोंक है और आपके exam के लिए इंपार्टन कोईशचन है वह वेस्ट थे थे डीनम्मर से उत्त्र होगा भाअचा फ्रबीन सुछंद फदा रहे जो घंजी के कवित बखाने घंणादन्ध की ऐसी प्रसस्त किसने की है तो जिन का उनका नाम है ब्रजनात जीने की घंणा-दन्ध की का विभाअसा कौन सी है तो इसी तरह आपको आगे और भी कुछ देखने को मिलेंगे जिनको आपको तयार कर लेना इस वीडियो में करीब करीब 200 के मेरे आकड़े कानुसार करीब 200 के करीब कोईश्चन है हलाकि 1500 से तो ज्यादा ही है ठीक है 200 के आसपास है ठीक है तो इन कि आगे उत्तर नहीं दिये गए आप लोग समझ लीजिएगा मतलब कि आप लोग जानते भी होंगे नहीं जानते हैं तो इस सिंपल सा इंटरनेट पर सच कर लीजिएगा क्योंकि ज्यादा क्वेश्चन तो रह नहींगे मुश्चिल से 10-12 क्वेश्चन 15-20 रहे गए हैं बस इन्हें के उत्तर आपको तैयार करना बाकी के उत्तर का मैंने आप मतलब बाकी के जो कोश्चन थे करिब करिब सो उनके तो मैंने उत्तर आपको बता ही दी बाकी मिलते एक और ने वीडियो के साथ जेहंद